कितना आकर्षक लगता अगर हम अपनी धरती के आकाश में कोई आकाशगंगा देख सकते। और यह भविष्य में कुछ लाखों वर्षों में एक वास्तविकता बन सकती है। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी और एंड्रोमेडा गैलेक्सी एक दूसरे की तरफ बढ़ रही हैं, जिसके परिणामस्वरूप भविष्य में एक सुपरमैसिव गैलेक्सी का निर्माण हो सकता है। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या यह संभव होगा कि हमारा सौर मंडल और पृथ्वी ग्रह इस तरह की टक्कर से बचे रहेंगे? मिल्की वे गैलेक्सी लगभग सौ हजार प्रकाश वर्ष बड़ी है और मिल्की वे गैलेक्सी में कम से कम सौ अरब तारे हैं और हमारा सूर्य उनमें से एक है। यद्यपि अलग-अलग तारों के बीच की दूरी बहुत कम प्रतीत होती है, लेकिन वास्तव में तारों के बीच की औसत दूरी लगभग पाँच प्रकाश वर्ष है। हमारे निकटतम स्टार सिस्टम प्रॉक्सिमा बी की दूरी हमसे लगभग चार प्रकाश वर्ष है, जो इस औसत के करीब है। एंड्रोमेडा और मिल्की वे में विशालकाय ब्लैक होल हैं, जो वास्तव में गैलेक्सीज की टक्कर होने पर एक दूसरे के साथ विलीन हो जाएंगे। यह विशालकाय ब्लैक होल नवगठित विशाल गैलेक्सी का केंद्र होगा। हमारा सौर मंडल नए ब्लैक होल के केंद्र के पास स्थित हो सकता है, या यह भी संभव है कि यह नवगठित गैलेक्सी से बाहर निकल जाए। यह एक दुर्लभ संभावना है कि हमारा सूर्य कभी किसी अन्य तारे से टकराएगा, क्योंकि तारों के बीच की दूरी वास्तव में बहुत अधिक होती है। अगर कोई तारे टकराते भी हैं तो यह भी एक लंबी प्रक्रिया होगी जिसमें दो तारे एक दूसरे से टकराने से पहले एक दूसरे की परिक्रमा करते हैं। लेकिन यह टक्कर कई नए सितारों को जन्म दे सकती है। यह प्रक्रिया अनिश्चित काल तक चलती रहती है, क्योंकि प्रकृति में कुछ भी नष्ट नहीं किया जा सकता, बल्कि पदार्थ का केवल रूप ही बदला जा सकता है।